खबर गाजीपुर के जमाना से जहाँ जलादकारे मंगला पुसास सिंग ने किया तहसिल बलाक लगरपाली का वप्राथ्मिक स्वास केंद का आउचा प्रेक्शन जलादकारी के अचानक पहसिने से करुमचार्यों में खलबनी मची रहे गिलादकारी मंगला पुसास सिंग शुक्रवार की दोभार करीफ पौने दो बजे समानया तहसिल पहुचे इस दोरान उन्होंने तहसिल परिसर का भुर्मण कर स्ट्रीम नियाले गये जहां बिख्री हुई फाइलों को बेक उसे व्यवस्ति ठंक से रखने का निर्देश दिया वह खताउनी कारले में उन्होंने पद्यतन खताउनी आवेदरों की संख्या वा उससे प्राप्त धनराशी का मिलान किया जिसके बाद अबलेक कच्छ कानून गो कच्छ आपदा नियंदर कच राजस्ट संग्रह कच तहसिल सभागार आदी कारलों का नियुशन किया जहां अबलेक कच में बिखे वेवेवलेकों को देख कर नाराज़गी वेक्ट किये और तहसिलदार आलो कुमार को उसे जल्द से जल्द दुरुस्त करने का नियुशन को दिया निरिच्छन के दोरान तहसिल के कारेलों में पर्याप्त बिजली की विवस्थावा टूटे हुए कुर्शियों को बदलने का निर्दीश दिये इसके बाद ब्लाक कारेले पहुँचे जहां साप सफाई को देखा इसके बाद जिलातकारी मंगला प्रसाथ सिंग ने प्रात्मिक स्वासकेंद पहुँच कर ओपीडी प्रसाव केंदर दवा वितरनवा मरीज भरती जिकच करने इक्षन किया और साप सफाई का जाजा लिया इस दोरान उन्होंने मीडिया से मुखातिव होते हैं कहा कि कोईट-19 को ध्यान में रखते हुए दो गस की दूरी और मास्क के लगा कर कार करने की जरूरत है तथा समय समय पर हाथों को सेनिटाइज करना जरूरी है इसके लिए सभी कोईजा आगरूख होने के जरूरत है जमना से आजात्सा के रिपोर्ट मुकरूफ साज मुझे देखना है कि विवस्ताइज चल कैसी रही है साफ सफाई कैसी है हमारे अतिकारी कर्मचारी कैसे बैठ रहे हैं कैसे काम कर रहे हैं यह देखना है कोईट को देखते वे आप इसों में क्या साफानिया में लिए तेकि सोचल डिश्टांसिंग को फालो करना चाहिए आप लोगों को से भी मेरा रोज आप लोग भी सटके खड़े हैं ध्यान रखिये मॉस्क लगाईए कम से कम दोगच की दूरी आपसमें बिनाए रखिये औ किया साथ समय को